नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव Current Affairs Program में मैं पोखराज गिरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो पिछले मंथ जून का Current Affairs लेकर मैं आप सभी के सामने हाजिर हो चुका हूं। 1 से लेकर 30 जून 2023 तक के जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs हैं उसको एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे प्री हो चाहे मेंस हो, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से अपन क्या कर लेने वाले हैं, तो डिटेल में एनालिसिस इस वीडियो के माध्यम से कर लेने वाले हैं। यूं तो मुझे जून के Current Affairs को दो वीडियोस के माध्यम से बनाना था, पहला 1 से लेकर 15 जून तक होता और दूसरा 15 से लेकर 30 जून तक, लेकिन कुछ ऐसे रीजंस आ गए थे जिसके कारण मैं नहीं बना पाया, तो आपको 1 से लेकर 30 जून तक के वीडियोस को मैं एक साथ आज आपको दे रहा हूं। चलिए तो आगे बढ़ जाते हैं, और आगे बढ़ने से पहले एक महत्वपूर्ण घोषणा है आप सभी के लिए। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि मोर छत्तीसगढ़ नाम से यूट्यूब लाइव की एक श्रृंखला जो है वो मेरे द्वारा चलाई जा रही है। अब ये जो सीरीज है ये प्रत्येक शनिवार के दिन दोपहर 3 बजे हमारे Competition Community के यूट्यूब चैनल पर क्या होता है, लाइव होता है, और इसके माध्यम से अभी मैं छत्तीसगढ़ के एक-एक जिले को पढ़ा रहा हूं। ये जो कोर्स है यूट्यूब लाइव है, मतलब सभी के लिए एसेसिबल है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं प्रत्येक लेक्चर का, तो उस कंडीशन में आप 200 रुपए प्रति माह की एक न्यूनतम सी शुल्क देकर क्या कर सकते हैं, तो पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। कुछ लोग मेरे से पूछते हैं क्यों पैसा ले रहे हो करके, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 200 में कोई बहुत ज्यादा कमाई नहीं हो जाएगा। बट ऐसा है कि प्रत्येक छात्र के लिए जो स्पेस है हमारा उसको मैनेज करने के लिए कुछ न्यूनतम सा खर्च है, और उसी खर्च को बेसिकली हम लोग निकालना चाहते हैं, बाकी इससे कुछ विशेष कमाई की हम लोगों की इच्छा नहीं है। तो अगर आप मोर छत्तीसगढ़ सीरीज को फॉलो करना चाहते हो, देखना चाहते हो, तो प्रत्येक शनिवार 3 बजे देख लेना। अगर पीडीएफ चाहिए तो आप 200 रुपीज पर मंथ का जो न्यूनतम फी है उससे पीडीएफ ले सकते हो। पीडीएफ लोगे कहां से, तो हमारे वेबसाइट पर या एप्लीकेशन पर मोर छत्तीसगढ़ नाम से पैकेज क्रिएटेड है, उस पे से लिया जा सकता है। ठीक है, एक बात और, मैं कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट पिन कर दूंगा, जिसके माध्यम से आप चाहे तो इस पैकेज को क्या कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। ठीक, अब आगे बढ़ जाते हैं। आ जाता है खाली स्लाइड, और आप समझ जाओ खाली स्लाइड है तो क्या है। यहां पर हमें बेसिकली क्या करना है, तो एक साहित्यकार को देखना है। ठीक है, तो ध्यान रखना, एक कोड भगवान बंशीधर जो हैं वो विश्व के हीरा हैं। भगवान बंशीधर क्या हैं, तो विश्व के हीरा हैं। ठीक है ये बात। अच्छा, अब इससे देखना साहित्यकार कौन है, तो साहित्यकार हैं पंडित बंशी, बंधी लिख दिया हूं जी, ये देखो ये गायब हो गया, ठीक, हाँ, पंडित बंशीधर पांडे। तो पंडित बंशीधर पांडे जो हैं वो है कौन? साहित्यकार। इनको ना छत्तीसगढ़ी का प्रथम उपन्यासकार कहा जाता है। ठीक है, तो बेसिकली छत्तीसगढ़ी के प्रथम उपन्यासकार कहलाते हैं कौन? पंडित बंशीधर पांडे, जो कि साहित्यकार हैं, जो मैं आपको बता रहा हूं। अब इनकी रचनाओं की बात करोगे ना तो यहां पर एक लाइन खींच देता हूं। तो इनकी पहली रचना है विश्व का फल। क्या है पहली रचना? विश्व का फल। और दूसरी रचना जो है वो है हीरू के कहिनी। ठीक है, हीरू के कहिनी इनकी दूसरी रचना। अब हीरू की एक कहिनी जो है यही छत्तीसगढ़ी का प्रथम उपन्यास है। समझ में आया? तो मैंने ये कहा बंशीधर विश्व के हीरा हैं, ये आपका कोड है। बंशीधर से याद रखना साहित्यकार हैं पंडित बंशीधर पांडे, जिन्हें छत्तीसगढ़ी का प्रथम उपन्यासकार कहा जाता है। विश्व से याद रखना एक इनकी रचना विश्व का फल, और हीरा से याद रखना इनकी दूसरी रचना हीरू के कहिनी। और हीरू के कहिनी जो है ना ये फर्स्ट उपन्यास है छत्तीसगढ़ी का, या प्रथम छत्तीसगढ़ी उपन्यास है। ठीक है, अब आगे हम लोग क्या करेंगे तो एक एक करके सभी क्वेश्चंस को देख लेते हैं जिसको अपन ने लास्ट वीडियो के एंड में मैंने आपको दिया था, उसी के सही आंसर्स को देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न क्या है, छत्तीसगढ़ में पहली बार राष्ट्रीय रामायण महोत्सव जो है इसका आयोजन कब से कब तक किया गया? तो ध्यान रखिएगा, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था एक से लेके तीन जून छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले में राष्ट्रीय रामायण महोत्सव का आयोजन किया गया था। ठीक है कि नहीं है? और इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी जो है वो होना चाहिए आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन था, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना की प्रोत्साहन राशि बढ़ाकर कितनी की गई है? तो लास्ट वीडियो में मैंने बताया था इसकी राशि पच्चीस हजार से वर्ष 2023-24 का जो बजट है उसमें बढ़ाकर कर दी गई थी पचास हजार। क्लियर है कि नहीं? तो बढ़कर कितनी हो गई? पचास हजार। ऑप्शन नंबर सी में दिया है, ऑप्शन सी आपका होगा सही आंसर। मैंने बताया था पच्चीस हजार की राशि है, तेईस चौबीस के बजट में बढ़ाकर इसको क्या कर दिया गया है, तो पचास हजार कर दिया गया है।
चलिए अगला क्वेश्चन जो था उसे देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ का पहला डिजिटल डिस्ट्रिक्ट किसे घोषित किया गया? तो सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी महासमुंद। मैंने आपको बताया था यहां पर जितने पात्र बैंक खाते हैं उनमें 100% क्या हो गया, डिजिटलाइजेशन हो चुका है, और इसीलिए क्या हो रहा है, इसे पहला डिजिटल डिस्ट्रिक्ट घोषित किया गया। ठीक है कि नहीं? चलिए अब अगला क्वेश्चन, खरीफ सीजन 2023-24 में प्रति एकड़ कितने क्विंटल की धान खरीदी छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा की जाएगी? तो इसे भी मैंने आपको बताया था कि पहले 15 क्विंटल थी, जिसे बढ़ाकर घोषणा की गई है कि कितनी की जाएगी, 20 क्विंटल, 20 क्विंटल। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये हुआ ऑप्शन नंबर बी आपका, जो कि क्या है, सही आंसर, 20 क्विंटल। अब क्या किया जाए भाई, तो अब आ जाया जाए Current Affairs पर। तो सबसे पहले है, मुख्यमंत्री जी ने RIPA, R I P A, rural industrial park उत्पादों की बिक्री के लिए एक चैट बोट का क्या किया है, शुभारंभ किया है। तो अभी के लिए इसको यहीं पर छोड़ो और आगे चलो। बेसिकली है क्या, रीपा मतलब इस योजना का पूरा नाम था या पूरा नाम है Mahatma Gandhi rural industrial park योजना या पार्क स्कीम। समझ में आया कि नहीं आया? अब ये जो रूरल इंडस्ट्रियल पार्क योजना या पार्क स्कीम है महात्मा गांधी जी के नाम पर, इसे मुख्यमंत्री जी के द्वारा लॉन्च किया गया था कब? तो गांधी जयंती याद रख लेना, 2 अक्टूबर, और वर्ष क्या था पूरा दो दो, दो हजार बाईस। बाईस सौ बाईस मत कर देना ना, उतना आगे नहीं बढ़े अभी तक हम लोग। तो 2 अक्टूबर 2022 गांधी जयंती के दिन रीपा ये जो योजना है इसका शुभारंभ कौन किए? भूपेश बघेल जी, माननीय मुख्यमंत्री। ठीक है कि नहीं है? अब इसका उद्देश्य क्या था? तो 300 रीपा डेवलप करना। कितना? 300 रीपा डेवलप करना, जिससे क्या होगा भाई? तो जिससे होगा ये कि इनकम बढ़ेगी और एम्पावर होंगे ग्रामीण परिवार। समझ में आया? तो जो ग्रामीण परिवार है, रूरल फैमिलीज हैं, इनकी आय बढ़े और ये क्या हो सके, सशक्त हो सके। इसीलिए रीपा योजना की शुरुआत की गई। ठीक है कि नहीं है? अब इस रीपा में क्या किया जाता है, तो गांव के जितने गौठान हैं समझ में आया? इन्हीं गौठानों को डेवलप किया जाएगा रूरल इंडस्ट्रियल पार्क के रूप में। अब सभी गांवों को नहीं जी, जो टारगेट रखे हैं उसको समझ में आया कि नहीं आया? तो गौठान जो है इसी को डेवलप किया जाएगा, रेस्ट इन पीस नहीं है ना ये, रूरल इंडस्ट्रियल पार्क के रूप में। और इस रूरल इंडस्ट्रियल पार्क में आजीविका मूलक गतिविधियां जो हैं वो होंगी, आजीविका मूलक गतिविधियां मतलब लाइवलीहुड रिलेटेड एक्टिविटीज होंगी। मतलब कुछ चीजों का उत्पादन किया जाएगा, उसे बेचा जाएगा और इस प्रकार ग्रामीण परिवार जो है उनकी आय में क्या होगी, वृद्धि होगी। ये टोटल था आपका क्या, रीपा योजना। अब किस प्रकार के उत्पाद हैं, तो बहुत सारे उत्पाद होते हैं, जैसे कुछ जगहों पर कोसा का कपड़ा बन जाएगा, समझ में आया। कई लोकेशंस ऐसे हैं जहां पर टेराकोटा आर्ट, ठीक है कि नहीं, ऐसे अनेक प्रकार की गतिविधियां जो हैं वो चलेंगी कहां पर, तो ये रूरल इंडस्ट्रियल पार्क्स में, ठीक है कि नहीं। तो मेरे हिसाब से रीपा को समझ गए, अब इस न्यूज को ज्यादा अच्छे समझ पाओगे। अब है क्या ये जो रीपा है, रीपा महात्मा गांधी ग्रामीण औद्योगिक पार्क या रूरल इंडस्ट्रियल पार्क, अब उसके अंदर बहुत सारे उत्पाद बन रहे हैं, मैं बताया हूं कि नहीं बताया हूं। अब अगर आप इसे खरीदना चाहें तो ऑर्डर देना पड़ेगा, इसी के लिए बनाया गया है एक ठो चैटबॉट। क्या बनाया गया है, एक ठो चैटबॉट बनाया गया है, ठीक है। अब ये जो चैटबॉट है इसे आत्मिक भारत वर्टेक्स सूट द्वारा क्या किया गया, निर्माण किया गया और जिला प्रशासन के द्वारा इसे एक्टिव किया गया है। समझ में आया? अब ये जो चैटबॉट है इसके माध्यम से जो रूरल इंडस्ट्रियल पार्क है उसके जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं या एंटरप्रेन्योर्स हैं, उद्यमी हैं, वो लोग क्या कर पाएंगे, अपने उत्पादों को व्हाट्सएप के जरिए सीधे ग्राहकों को क्या कर सकेंगे, बेच सकेंगे। ये बिल्कुल व्हाट्सएप के जैसे ही काम करता है। इस चैटबॉट के माध्यम से क्या किया जा सकता है, तो ऑर्डर को प्लेस किया जा सकता है और पेमेंट भी किया जा सकता है। अब इससे फायदा ये होगा कि इन सब के लिए ऑनलाइन मार्केट जो है वो खुल गया और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स जैसे कि अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, इसके माध्यम से भी ग्राहकों को क्या किया जाएगा, बेचा जा सकेगा इन प्रोडक्ट्स को। तो इनके लिए क्या हुआ, मार्केट पूरा का पूरा खुल गया। ठीक है, चलिए अच्छा, अब अगर बात करें क्वेश्चंस की, तो सबसे पहले तो ध्यान रखना मेंस जो है ना, इसमें 60 वर्ड्स में आप रीपा योजना के ऊपर क्या करना, एक ठो शॉर्ट नोट इसको रेडी कर लेना, एक क्वेश्चन, ठीक है। अच्छा, अब ध्यान रखना, आपको प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूं सबसे पहले इस न्यूज में क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले पूछेगा कौन से जिले में, तो पहला ही क्वेश्चन याद रखना रायगढ़ जिले में, ठीक है कि नहीं है। तो पूछ देगा भाई कि ये जो चैटबॉट है रीपा योजना वाला, इसकी शुरुआत कौन से जिले में हुई, तो रायगढ़। अगला किसके द्वारा हुई, सेकंड क्वेश्चन बन सकता है। थर्ड क्वेश्चन आपको घुमा के पूछ सकता है कि इसको कौन डेवलप किया है, तो आत्मिक भारत, वर्टेक्स सूट, समझ में आया कि नहीं आया। और कौन एक्टिव किया है, तो रायगढ़ जिले का प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है कि नहीं है। अच्छा, ये तो तीन हो गए। चौथा क्वेश्चन घुमा के पूछेगा चैटबॉट जो है वो किस योजना के लिए डेवलप हुआ है, तो ध्यान रखना रीपा योजना के लिए है ये, ठीक है। इसके अलावा ये तो चार क्या हो गए आपके एमसीक्यूज हो गए। आप मेंस में इसे कहाँ यूज कर पाएंगे, तो मेंस में देखिए ऐसे कहोगे डायरेक्ट किसके ऊपर से तीस शब्द का क्वेश्चन आ जाए तो ये तो बात थोड़ी सी मुश्किल ही है। अगर आप कोई ऐसे लिख रहे हो जिसमें छत्तीसगढ़ की आर्थिक विकास की बात हो रही है या छत्तीसगढ़ सरकार के योजनाओं की बात हो रही है, तो इस ऐसे में इस कंटेंट का क्या किया जा सकता है, इस्तेमाल, यूटिलाइजेशन किया जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब आगे ध्यान रखिएगा, अगला है छत्तीसगढ़ में हाथियों के मूवमेंट की हाईटेक मॉनिटरिंग। तो सामान्य तौर पे अगर आप लोग न्यूज़पेपर्स पढ़ते हो तो छत्तीसगढ़ में हाथी और मानवों के बीच का जो संघर्ष है इसके बारे में हमेशा कुछ ना कुछ आपको पढ़ने को मिल ही जाएगा। ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट जो है वो हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा कॉमन है और इसीलिए सरकार चाह रही है कि हाथियों का जो मूवमेंट है इसे हाईटेक तरीके से मॉनिटर किया जाए, टेक्नोलॉजी के हेल्प से मॉनिटर किया जाए, ताकि ये हो सके कि हाथियों का जो मूवमेंट है उसके बारे में हम लोगों को सूचित कर सकें। तो पहले से सूचना दोगे तो लोग प्रिकॉशंस ले सकेंगे, जिसके कारण जान माल की हानि क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब इसके लिए क्या किया गया है, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित Chhattisgarh elephant tracking and alert app जो है इसको क्या किया गया है, डेवलप किया गया है, ठीक है कि नहीं है। अब ये ऐप है क्या, तो बेसिकली होता यह है कि जो हाथी ट्रैकर्स हैं उनके द्वारा जो दी की जाने वाली मुनादी है, इसके अलावा ये लोग इस ऐप पर जानकारी फीड करते हैं। कौन लोग? हाथी ट्रैकर्स लोग। और ये जो जानकारी है इस ऐप के माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति को मोबाइल पर कॉल के माध्यम से, एसएमएस और व्हाट्सएप अलर्ट के माध्यम से वह जानकारी उनको भेज दी जाएगी, जिससे उन्हें पता चलेगा हाथियों की उपस्थिति के बारे में। समझ में आया? तो है क्या बेसिकली ये एप्लीकेशन? तो इस एप्लीकेशन के माध्यम से क्या किया जाएगा, जो एलिफेंट ट्रैकर्स हैं, ठीक है, हाथी ट्रैकर्स हैं, जिनको हाथी मित्र दल भी कहा जाता है, उनसे जो भी इनपुट मिलेगा उस इनपुट को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करेगा और उसके माध्यम से क्या करेगा, जो प्रत्येक लोग हैं पीड़ित क्षेत्र में उनके मोबाइल पर कॉल, एसएमएस, व्हाट्सएप के माध्यम से अलर्ट भेज दिया जाएगा। अब आपको लगेगा कि भाई किसको किसको आ जाएगा मैसेज, मेरे भी आ जाएगा क्या करके, तो ध्यान रखना जो ग्रामीण परिवेश है जो कि इस हाथी की समस्या से प्रभावित है, वहां पर लोगों को या ग्रामीण जो लोग हैं उनको अपना मोबाइल नंबर और जीपीएस लोकेशन रजिस्टर पहले करना पड़ेगा। तो जो लोग रजिस्टर करेंगे उन्हीं लोग को ये जानकारी दी जाएगी, आपको मेरे को पहले से नहीं भेज देंगे। समझ में आया कि नहीं आया? अब ये जो एप्लीकेशन है इसको डेवलप कौन किए हैं, तो वन प्रबंधन सूचना प्रणाली, forest management information system FMIS और वन्यजीव विंग जो है इसके द्वारा इस एप्लीकेशन को क्या किया गया है, डेवलप किया गया है। ठीक है, आई होप समझ गए होंगे। अब क्या किया गया भाई, डेवलप किए तो पहले इसको टेस्ट भी किए होंगे ना, तो इसको टेस्ट भी किया गया है। पिछले तीन महीने से इसे सीता नदी उदंती, ये जो टाइगर रिजर्व है, यहाँ पर क्या किया जा रहा था, टेस्ट किया जा रहा था। और 10 किलोमीटर के इलाके में हाथियों का रियल टाइम मूवमेंट जो है वो एक्चुअली ग्रामीणों को, वहां के जो ग्रामीण हैं उनको भेजा जा रहा था सफलतापूर्वक। तो तीन महीने ऑलरेडी टेस्ट किए सीता नदी उदंती टाइगर रिजर्व में। उसके बाद क्या किए, तो ये देख रहे थे कि 10 किलोमीटर का जो पेरिफेरी है, एरिया है, उस एरिया में हाथियों का जो रियल टाइम मूवमेंट हो रहा है, क्या उसका अलर्ट गांव वालों तक जा रहा है। तो इस ऐप के माध्यम से बिल्कुल जा रहा था, ये बिल्कुल क्या रहा, सफल रहा। अब इसके बाद क्या किया जाएगा, तो इस मॉनिटरिंग ऐप को अब पूरा का पूरा जो है छत्तीसगढ़ में लागू किया जाएगा। ठीक है कि नहीं है? तो आदमी जो भी पीड़ित क्षेत्र है, जो भी हाथी पीड़ित क्षेत्र है, वहां पर क्या करे, जो लोग हैं वो लोग मोबाइल नंबर और जीपीएस लोकेशन रजिस्टर कर लें, और जैसे ही हाथियों के मूवमेंट के आधार पर मुनादी तो होती रहेगी, लेकिन जो एलिफेंट ट्रैकर्स हैं वो जैसे ही इनपुट देंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या करेगा, इनके इनपुट पर काम करते हुए जितने भी रजिस्टर्ड नंबर्स हैं उन सभी पर कॉल, व्हाट्सअप, व्हाट्सअप अलर्ट और एसएमएस जो है इसके माध्यम से हाथियों की उपस्थिति की सूचना दे देगा। ठीक है कि नहीं है? अब क्या किया जाए, क्वेश्चन देखा जाए। ठीक है भाई, तो इसमें से एमसीक्यू क्या बन सकता है, तो एमसीक्यू जो है ये आपको पूछ लेगा कि ये जो छत्तीसगढ़ एलिफेंट ट्रैकिंग और अलर्ट ऐप है, इस अलर्ट ऐप को डेवलप किसने किया? तो एफएमआईएस और वन्यजीव विंग, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है कि नहीं है। अगला बहुत डिटेल पूछना चाहे तो पूछ देगा भैया इसका टेस्टिंग कहाँ किया गया था, सीता नदी उदंती में, ठीक। मेंस की अगर बात करोगे ना तो ध्यान रखना ये सीधा सीधा थर्टी वर्ड्स का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक। टेक्नोलॉजी वाला जो सेक्शन है पेपर नंबर चार, उसमें डायरेक्ट पूछ देगा कि आपको एक शॉर्ट नोट लिखना है छत्तीसगढ़ एलिफेंट ट्रैकिंग और अलर्ट ऐप के बारे में, ठीक है कि नहीं है। तो ध्यान रखना मेंस में भी ये सीधा काम में आ सकता है, ठीक भाई। अगली योजना या अगला न्यूज योजना भी है ये, तो एक स्कीम या योजना है जिसका नाम है डॉक्टर तुमचो दुआर, ठीक है कि नहीं। तो बड़ा ही इजी टाइप का ये योजना है, इसके नाम से ही आप समझ जाओगे कि डॉक्टर आपके द्वार पर आने वाले हैं। तो क्या Raipur में डॉक्टर आ जाएंगे? तो समझ लो अभी Raipur की बात ये नहीं है। तो बेसिकली इसकी शुरुआत श्री भूपेश बघेल जी माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा की गई, ठीक है कि नहीं है। कहाँ की गई है तो ध्यान रखना डिस्ट्रिक्ट है कोंडागांव, और कोंडागांव में भी पायलट के तौर पर दो ठो ब्लॉक हैं या विकास खंड है जिसका नाम बड़े राजपुर है और फरस गांव है, वहीं पर की गई है। अब ध्यान रखना ये जो डॉक्टर तुमचो दुआर अभियान या स्कीम है इसके माध्यम से क्या किया जा रहा है, तो बड़े राजपुर और फरस गांव ये जो दो ब्लॉक्स हैं इसके जो पहुंच विहीन क्षेत्र हैं, इनएक्सेसिबल एरियाज हैं, रिमोट एरियाज हैं जहां पर नहीं जाया जा सकता, वहां पर फोन कॉल के माध्यम से स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाई जा रही हैं। डॉक्टर फोन पे बात नहीं कर रहे हैं, बेसिकली ये हो रहा है कि आप उनको फोन कर दो तो डॉक्टर जो है वो आ जाएंगे आपके घर पे। समझ में आया? उल्टा मत समझ लेना, फोन पे डॉक्टर बता रहे हैं हाँ कैसे लागत है, बुखार लागत है, काम कर पैरासीटामॉल खा ले, तो ऐसा नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया? तो बेसिकली आप फोन करिए तो कितना भी रिमोट इनएक्सेसिबल एरिया है वहां पर सरकार जो है वो अपनी डॉक्टर्स की टीम को भेज देगी, आपको आकर क्या कर लेंगे वो लोग, अटेंड कर लेंगे। आप बोलना मत कि सर जहाँ पर ये ना हो, क्या बोलते हैं, कवरेज ना हो तो कैसे करें, तो कवरेज में आके फोन कर लेना, फिर वापस अपने घर चल देना, पता बता देना जी, ठीक है कि नहीं है। तो ध्यान रखिएगा ये जो योजना है कौन से डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट हुई है, कोंडागांव। कौन स्टार्ट किए हैं, भूपेश बघेल जी। उसके बाद फिर दो ब्लॉक्स बड़े राजपुर फरस गांव में पायलट के रूप में चल रही है, क्लियर। तो अगर सक्सेसफुल रहेगी तो हो सकता है कि पूरे पूरे राज्य में इसे क्या कर दिया जाए, लागू कर दिया जाए। अब इसमें से क्वेश्चंस को देख लो भाई। तो सबसे पहले क्वेश्चन पूछ सकता है योजना की शुरुआत, ठीक, पहला क्वेश्चन। दूसरा पूछेगा भाई कौन से डिस्ट्रिक्ट में शुरुआत हुई है, तो ये देखिए डिस्ट्रिक्ट का नाम कहाँ लिखा है जी, कोंडागांव आपको बताया था। हाँ, तो अगला क्वेश्चन ये हो गया। तो कौन शुरू किया, भूपेश बघेल जी, कहाँ, कोंडागांव, ठीक है कि नहीं है। अच्छा, हो सकता है कि आपको क्या करे, तीन या चार स्टेटमेंट दे दे जिसमें से एक इसका उद्देश्य भी हो, ऑब्जेक्टिव भी हो, तो ध्यान रखिएगा इसका ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य क्या है। क्लियर हो गई ये बात? <clears throat> अगला, अगर मेंस की बात करोगे तो बहुत अच्छे से ध्यान रखना, आप इसे थर्टी वर्ड्स में प्रिपेयर कर लेना। सीधा स्कीम्स, योजनाएं जो हैं उसको पेपर नंबर पांच जो है ना उसके भाग एक में डायरेक्ट पूछने लगता है, समझ में आया कि नहीं आया? तो थर्टी वर्ड्स में रेडी कर लेना कि डॉक्टर तुमचो दुआर ये जो योजना है ये क्या है। अगला, प्रथम खेलो इंडिया जनजाति राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता, अब इसमें छत्तीसगढ़ की विमेंस फुटबॉल टीम जो है उसने क्या किया है, गोल्ड मेडल जीता। ठीक है, अब ध्यान रखना ये जो प्रतियोगिता है ये कब हुई है, तो नौ से लेके बारह जून। कहाँ हुई है, ओडिशा में। ठीक है कि नहीं है। अब ध्यान रखना कौन सा संस्करण था, तो ये प्रथम जनजाति राष्ट्रीय खेल था। अब इसमें छत्तीसगढ़ ने एक गोल्ड जीता है, छह ठो सिल्वर जीता है, आठ ब्रॉन्ज मेडल जीता है, मतलब टोटल मेडल्स की संख्या कितनी है, पंद्रह। इसमें अट्ठारह राज्यों के लगभग फाइव थाउजेंड एथलीट्स इन लोगों ने क्या किया था, पार्टिसिपेट किया था। और इसी में हुआ ये कि विमेंस फुटबॉल टीम जो है उसका जब फाइनल हुआ तो छत्तीसगढ़ से भिड़ी कौन, झारखंड। समझ में आया कि नहीं आया? और छत्तीसगढ़ की जो टीम है उसने झारखंड को क्या किया, टाई ब्रेकर में टू जीरो से हराकर गोल्ड मेडल जो है वो क्या किया, जीत लिया। ठीक है कि नहीं है। क्वेश्चंस देखो, सबसे पहले पूछेगा कौन सा संस्करण था, तो प्रथम। अगला पूछेगा कब हुआ, फिर पूछेगा कहाँ हुआ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में या छत्तीसगढ़ को कुल कितने मेडल्स मिले, ठीक है कि नहीं है। बहुत डिटेल पूछ लिया तो कितना गोल्ड मेडल। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है कितने राज्य, तो ध्यान रखिएगा अट्ठारह राज्य। फिर पूछ देगा कि विमेंस फुटबॉल टीम जो है उसका कौन सा मेडल, तो ध्यान रखना इन्हीं का था ये गोल्ड मेडल। तो ऐसा सात प्रकार के प्रश्न जो है वो बन सकते हैं। ठीक है, मेंस की बात करोगे तो ध्यान रखना आपको सीधा सीधा पेपर नंबर सेवन के जो पार्ट टू है, भाग दो है, यहां पूछे भैया फुटबॉल में टाई ब्रेकर क्या होता है, समझ में आया नहीं आया? फुटबॉल में टाई ब्रेकर क्या होता है, इसको प्रिपेयर कर लेना, काम आ जाएगा। ठीक है, सीधा सीधा पूछ देता है। ठीक भाई, अब इसके बाद अगला ध्यान रखिएगा, अगला क्या है, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने जल मितान युवा उद्यमी उद्यमिता कौशल विकास परियोजना की क्या की है, शुरुआत की है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो जल मितान युवा उद्यमी उद्यमिता कौशल विकास या कौशल विकास, इंडस्ट्रियल या एंटरप्रेन्योरशिप का स्किल डेवलपमेंट जो है इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, सॉरी इंग्लिश में ट्रांसलेशन हो जाएगा। ये जो योजना है ना, ये जल जीवन मिशन और यूनिसेफ की सहभागिता से प्रारंभ की गई है। अब इसमें क्या किया जा रहा है कि जो ग्रामीण युवक हैं, ठीक है, उनको जल गुणवत्ता की परीक्षण की सर्विसेज, नल पाइप फिटिंग रिपेयरिंग, इसके अलावा RO fitting repairing, electrical fitting repairing, इन सभी ट्रेडों में 21 डेज 21 दिन का आवासीय प्रशिक्षण, रेजिडेंशियल ट्रेनिंग दिया जा रहा है, ठीक है कि नहीं। और इस कार्यक्रम के तहत प्रदेश में अभी तक 58,000 ग्रामीण युवाओं का कौशल विकास परीक्षण देने का क्या है, लक्ष्य है, या इनका ट्रेन करने का क्या है, टारगेट है। इसके अलावा इन लोगों को लगभग 15,000 रुपए के क्या किए जाएंगे, टूल्स दिए जाएंगे। इसके अलावा सेफ्टी शूज, सेफ्टी ग्लव्स, इन सारी चीज़ों को इन लोग को क्या किया जाएगा, दिया जाएगा। अब इसका लक्ष्य क्या है, टारगेट क्या है, तो जो ग्रामीण अंचल है, रूरल एरियाज है, यहाँ पर कुशल जल मितान जो है इनकी उपलब्धता कराने का इसमें टारगेट है, ठीक है। क्वेश्चंस पर आ जाइए। तो अगर ध्यान से देखा जाए तो एक क्वेश्चन यहाँ पर प्री का बनेगा कि ये जो योजना है किसकी सहभागिता से चल रही है, ठीक है कि नहीं है। इसके अलावा मेंस में अगर देखोगे तो आपको एक क्वेश्चन पूछेगा, ये जो योजना है इसको क्या करिए, थर्टी वर्ड्स में लिख दीजिए करके सीधा सीधा आपको क्या किया जा सकता है, पूछा जा सकता है, ठीक। अब नेक्स्ट ध्यान रखना क्या है भाई, तो बेसिकली कृषि विभाग ने गोबर खरीदी की रैंकिंग जारी की है और इस रैंकिंग में बिलासपुर जो है ये क्या रहा है, फर्स्ट। केसीजी खैरागढ़ छुईखदान गंडई जो है ये क्या रहा है, सेकंड रहा है। तो ये जो रैंकिंग है इसमें यह पता चला कि बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट जो है वो 95% जो गौठान है उससे गोबर क्रय करता है और खैरागढ़ छुईखदान गंडई दूसरे स्थान पर है, वो 84% गौठानों से गोबर क्या करता है, क्रय करता है। क्लियर है कि नहीं है? तो इतना ज़्यादा डिटेल नहीं, सिर्फ इतना याद रखना, फर्स्ट बिलासपुर है और सेकंड क्या है, खैरागढ़ छुईखदान गंडई गोबर खरीदी में। थोड़ा सा न्यूज़ एमसीक्यू के आधार पर ज़्यादा है, यही क्वेश्चन आपको पूछेगा कि गोबर खरीदी में कौन फर्स्ट कौन सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट, नारायणपुर जो है इसको देश के आकांक्षी जिलों में मिला है दूसरा स्थान। क्यों मिला है देखते हैं। तो ध्यान रखिएगा, फर्स्ट अक्टूबर 2022 से थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 तक जल जीवन सर्वेक्षण 2023 हो रहा था। कब से कब तक हो रहा था? 1 मार्च 2022 से लेके, सॉरी 1 अक्टूबर 2022 से लेके 31 मार्च 2023 तक, तो लगभग 6 महीने का समय हो गया। अब ये जो था इसमें छत्तीसगढ़ का नारायणपुर जिला है, इसको देश के 43 आकांक्षी डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं, जिले हैं, उसमें या एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनमें से कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है, सेकंड। क्यों मिला है? तो जल जीवन मिशन जो है उसके जो कार्य हैं उनका बेहतरीन क्रियान्वयन एग्जाम्पलरी तरीके से क्या हुआ है, एग्जीक्यूशन हुआ है, इसीलिए इसको ये रैंक मिला है। ठीक है कि नहीं है? न्यूज़ थोड़ा सा एमसीक्यू ओरिएंटेड ज़्यादा है। आपको पहला क्वेश्चन पूछेगा जल जीवन सर्वेक्षण जो है कब से कब तक हुआ, तो 1 अक्टूबर 2022 से 31 मार्च 2023। फिर पूछ देगा छत्तीसगढ़ के कौन से जिले को सेकंड मिला, या तो फिर ऐसा पूछ देगा छत्तीसगढ़ के नारायणपुर जिले को कौन सा रैंक मिला। तो या तो डिस्ट्रिक्ट पूछेगा या तो रैंक पूछेगा। ये पूछ सकता है कि जल जीवन सर्वेक्षण जो है वो कब से कब तक हुआ। बहुत डिटेल में पूछना चाहेगा तो सबको मिला के एक क्वेश्चन बना देगा जिसमें चार ठो स्टेटमेंट रहेंगे, चौथा डाल देगा जल जीवन मिशन के कार्यों के बेहतरीन क्रियान्वयन के लिए यह पुरस्कार मिला है करके पूछेगा कि कौन सा सही कौन सा स्टेटमेंट गलत है करके। ठीक, चलिए नेक्स्ट। तो मुख्यमंत्री से राज्य औद्योगिक विकास निगम Chhattisgarh state industrial development corporation के जो नवनियुक्त अध्यक्ष हैं श्री नंद कुमार साय जी, इन्होंने मुलाकात की। अब कौन मिलने गया था कभी नहीं पूछेगा आपसे, बस इस न्यूज़ को दिखाने का मेरा एक ही मतलब है कि आपको ध्यान रखना है Chhattisgarh state industrial development corporation के अध्यक्ष अब कौन है, तो श्री नंद कुमार साय। यही क्वेश्चन आपको पूछ सकता है एमसीक्यू के फॉर्म में। ठीक है कि नहीं है? अब कुछ विविध फैक्ट्स हैं, इनको भी ध्यान रखिएगा। तो हर विकासखंड मुख्यालय जो ब्लॉक हेडक्वार्टर्स है वहां पर मॉडल जैतखाम बनेगा। ठीक है कि नहीं? तो हर विकासखंड मुख्यालय में क्या बनेगा? मॉडल जैतखाम स्थापित होगा। ठीक है कि नहीं? नेक्स्ट देखना, एक विश्व एक स्वास्थ्य, इस थीम पर 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का क्या हो गया, आयोजन किया गया। और इसके माध्यम से हर घर आंगन योग, इसके संदेश को प्रोत्साहित किया गया, प्रमोट किया गया। ठीक है कि नहीं? तो आपको सीधा क्वेश्चन पूछ देगा कि इस बार का जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था इसका थीम क्या था, तो एक विश्व एक स्वास्थ्य। क्लियर है कि नहीं है? किस संदेश को दिया गया? हर घर आंगन योग। कब मनाया जाता है? 21 जून। ये तो भैया पूछ चुका है पीएससी, समझ में आया कि नहीं आया? आ चुका है। नेक्स्ट, बहुत बड़ा न्यूज है ये, विविध में आना नहीं चाहिए था लेकिन चलो ठीक है, कोई बात नहीं है, कि स्वास्थ्य मंत्री श्री टी एस सिंहदेव छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री बने। छत्तीसगढ़ के प्रथम डिप्यूटी सीएम उप मुख्यमंत्री हैं ये। अभी तक छत्तीसगढ़ में कोई उप मुख्यमंत्री नहीं बना था। ठीक है कि नहीं है? अच्छा, नेक्स्ट देखिएगा, खरसिया, रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट का खरसिया, इसके एक शतरंज खिलाड़ी है, नाम क्या है? जेश केशरवानी। और ये जो हैं नई दिल्ली में जो त्यागराज स्टेडियम है वहाँ 6 जून से आयोजित जो राष्ट्रीय शालेय शतरंज स्पर्धा, नेशनल स्कूल लेवल का जो चेस कंपटीशन हुआ छत्तीसगढ़ में, बालिका वर्ग में शानदार प्रदर्शन करते हुए इन्होंने क्या जीता है? गोल्ड मेडल। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये क्वेश्चन भी सीधा सीधा एमसीक्यू फॉर्म में आपको पूछ सकता है।
फिर दंतेवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में 30 मई से 5 जून तक पर्यावरण संरक्षण लिए क्या है, मिशन लाइफ अभियान चलाया गया। तो मिशन लाइफ अभियान क्या है, ये 30 वर्ड्स में ही पूछ देगा, कब से कब तक चला है पूछ देगा, कहाँ चला है ये पूछ देगा, तो 3 क्वेश्चन बन सकते हैं। और उसके बाद फाइनली ध्यान रखिएगा, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के द्वारा ये जो मुख्यमंत्री मितान योजना चालू की गई है, जो कि सिर्फ पहले 14 नगर निगम क्षेत्रों में चालू थी, अब इसे बढ़ाकर जो 44 नगर पालिका है, 44 नगर पालिका, इंग्लिश में बोलते हैं म्युनिसिपल काउंसिल्स, वहां पर भी कर दी गई है लागू। आई होप आप लोग अच्छे से समझ रहे होंगे। ठीक है, तो जून का जो मंथ था उसमें इतने ही Current Affairs क्या थे हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं, जिसका उत्तर आप लोग को किसमें देना है, तो जिसका उत्तर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में देना है, और या तो फिर अगला जो मेरा वीडियो होगा उसमें तो मैं आंसर्स को बताऊंगा ही। तो प्रथम खेलो इंडिया जनजाति खेल राष्ट्रीय प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ फुटबॉल विमेंस टीम जो है उसने किस राज्य को हराकर गोल्ड मेडल जीता। अगला क्या है, मुख्यमंत्री जी के द्वारा डॉक्टर तुमचो दुआर, इसका शुभारंभ जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट से किया गया। थर्ड क्वेश्चन है, जल मितान युवा उद्यमी उद्यमिता कौशल विकास परियोजना के संबंध में क्या सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल में मुख्यमंत्री जी द्वारा मुख्यमंत्री मितान योजना को कितने नगर पालिकाओं में स्टार्ट किया गया। ठीक है, और फाइनली जल जीवन सर्वेक्षण 2023 में छत्तीसगढ़ के आकांक्षी जिलों में किस जिले को देश में दूसरा स्थान जो है वो प्राप्त हुआ है। डन। तो यहां पर ये जो Current Affairs था इसको हम लोग कर देते हैं एंड, इस वीडियो को कर देते हैं खत्म। और 1 से लेके 15 जुलाई तक के जो Current Affairs हैं उसको लेकर मैं आप सभी के सामने हाजिर हो जाने वाला हूं 16 या 17 जुलाई के दिन। ठीक है, चलिए तो मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.